Hello everyone, this is Sakil Litoria और आज मैं आपको मिलवाने वाला हूं ओम भिड़े से। MPPSC असिस्टेंट इंजीनियर 2020 एग्जाम का फाइनल रिजल्ट आउट हो चुका है और ओम भिड़े को यहाँ पे डब्ल्यूआरडी डिपार्टमेंट मिला है। तो ओम भिड़े यहाँ पे आपसे अपना एक्सपीरियंस शेयर करने वाले हैं। ये Navigate Institute के ऑफलाइन क्लासरूम प्रोग्राम के स्टूडेंट रहे हैं, साथ ही साथ इन्होंने टेस्ट सीरीज भी यहाँ से दी हुई थी लास्ट टाइम। और साथ में आपको बता दूं कि इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम जो था, इन्होंने इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम भी Navigate Institute से अपना कंप्लीट किया था। तो ओम अपना सारा एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करने वाले हैं, क्या रहा है इनका एक्सपीरियंस, क्योंकि जैसा कि आपको पता है 2021 का प्रीलिम्स का रिजल्ट भी आ चुका है और बहुत सारे कैंडिडेट अभी interview देने के लिए जाने वाले हैं। तो ये ओम ओम अपना एक्सपीरियंस लास्ट टाइम का शेयर आपके साथ करने वाले हैं कि उनके साथ किस टाइप के क्वेश्चंस हुए थे, क्या हुआ था, किस टाइप से इन्होंने आंसर्स वगैरह किए थे। सारी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन ओम के द्वारा आप तक पहुंचाई जा रही है।
हेलो एवरीवन, मेरा नाम ओम भिड़े है। मैंने स्टेट इंजीनियरिंग सर्विस 2020 को पास क्वालिफाई किया है और आ, मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करना चाहता हूँ। मैंने अपनी कोचिंग Navigate Institute इंदौर से की है और आ, मैं कंटिन्यूटी बनाए रखा है यहाँ पर कोचिंग में, और यहाँ पर टेस्ट सीरीज़ वगैरह यहीं से कंप्लीट करी है मैंने, तो उससे काफ़ी मुझे बेनिफिट हुआ और मुझे 2020 MPPSC AE में डब्ल्यू आर डी डिपार्टमेंट मिला है। तो मैं ये रिकमेंड करना चाहता हूँ आपको कि आ, जो मैं interview में मैंने मेरे मुझसे पूछा गया था, मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। interview इतना डिफ़िकल्ट नहीं होता है, लेकिन वहाँ पर वो आपका कॉन्फिडेंस लेवल चेक करते हैं। आ, सबसे पहले सर ने, जैसे मैंने एंट्री की थी तो सर ने मुझे पूछा था कि आप आ, पहले उन, मैंने उनको अपना इंट्रोडक्शन दिया था, तो उसके बाद उन्होंने पूछा आप कौन से पर्टिकुलर लोकेशन से बिलोंग करते हो, तो मैं जैसे बाग से बिलोंग करता हूँ, तो बाग में आ, किस चीज़ को जीआई टैग मिला था ये मुझसे पूछा गया था। तो बाग प्रिंट हमारे बाग में बहुत फेमस है और जिसको जीआई टैग दिया गया है, तो उसके बारे में क्या प्रोसेस होती है बाग प्रिंट बनने की। उस बाग आता है धार क्षेत्र में, धार ज़िला लगता है हमारा, तो धार ज़िले में दो लाइनों में बताने को बोला था सर ने। धार ज़िले के बारे में राजा भोज की नगरी है मेरे द्वारा बताया गया था। उसके बाद उन्होंने राजा भोज की रचनाएं मुझसे पूछी थी, दो तीन रचनाएं मैंने बताई थी। उसके बाद उन्होंने आप इतने टाइम से इंदौर में हो तो इंदौर में कैसा क्या एक्सपीरियंस है आपका, कहाँ से क्वालिफिकेशन क्वालिफिकेशंस की है आपने, ये उनके द्वारा पूछा गया था।
और इंदौर के बारे में आप आ, मुझे दो लाइनों में सुनना है, ये सर ने बोला था। मैंने उनको बताया था कि स्वच्छ भारत अभियान में इंदौर दो पाँच बार फर्स्ट पे आ चुका है और हमारा छठा प्रयास है कि पहले पे आए। उसके बाद सर ने उस जो मैंने बोला था उसी के बारे में पूछा था सर ने कि आपने गा, कचरा गाड़ी तो देखी ही होगी, तो उसमें कौन से कलर्स होते हैं? तो मेरे द्वारा जवाब दिया गया था कि उसमें ब्लू और ग्रीन कलर होता है। तो सर ने ये क्रॉस क्वेश्चन किया कि कौन से ब्लू और ग्रीन में कौन से, किसमें कौन सा कचरा डाला जाता है, ऑर्गेनिक किसमें डाला जाता है, इनऑर्गेनिक किसमें डाला जाता है। फिर उसके बाद हाईवे के क्वेश्चंस पूछे गए थे, सर्वेइंग के, सेंटरिंग, लेवलिंग और इनके बारे में पूछा गया था मुझसे। एक मैम थे और उनके द्वारा ये पूछा गया था कि आप प्राइवेट कंपनियां एमपी में कितनी प्राइवेट कंपनियां जो आप जानते हो और इनका नाम बता सकते हो आप। तो मेरे द्वारा ना, नाम दिलीप बिल्डर को इनका लिया गया था, जो मेट्रो का काम संभाल रही है अपने इंदौर और भोपाल में। और मेरे हॉबी से मैंने डाला था कि आपको मतलब मुझे कौन सी मूवीज़, मैंने डाला था कि मुझे मूवीज़ देखना पसंद है, तो उन्होंने आप मेरा फेवरेट एक्टर पूछा था, उनके बारे में पूछा था थोड़ा सा। फिर हाईवे के बारे में अच्छे क्वेश्चंस किए गए थे मेरे मुझसे, और इसी तरह से उन्होंने बहुत नॉर्मली तरीके से मेरा interview लिया था। ऐसा कोई हेजिटेशन नहीं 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 लग रहा था मुझे वहाँ पर interview देते समय, लेकिन वो बस सिर्फ आपका कॉन्फिडेंस देखना चाह चाहते हैं। तो आप यही प्रयास किए कि कीजिए कि कॉन्फिडेंट रहिए वहाँ पे। बाकी interview फिर उनके हिसाब से जैसे आप क्वेश्चंस के आंसर देते रहोगे उसके हिसाब से interview आगे बढ़ता रहेगा। मेरा करीबन 25 मिनट का interview रहा था, तो वो ऐसे बहुत सारे आ, मतलब बैलेंस रखा था उन्होंने नॉन टेक और टेक्निकल में। एक सर बैठे थे जो नॉन टेक के बारे में पूछ रहे थे और बाकी सारे टेक्निकल्स के बारे में पूछ रहे थे। मैक्सिमम मुझसे सर्वेइंग हाईवे के बारे में पूछा गया था, तो मैंने लगभग सिक्सटी परसेंट जवाब दिए थे उन, उनको। बस यही कहना चाहूँगा मैं। मैंने Navigate Institute से इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम लिया था, तो मैं ये रिकमेंड करना चाहूँगा आपको कि आप यहाँ से ले सकते हैं। और थर्टी को ओपन सेमिनार रखा गया है यहाँ पे, तो मैं भी अवेलेबल रहूँगा यहाँ पर उस दिन। तो आप यहाँ से कांटेक्ट कर सकते हैं Navigate Institute पर और इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम ले सकते हैं। और मेरा M P P S C two thousand twenty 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 one में सिलेक्शन हुआ है, तो मैं उसके लिए interview guidance program Navigate Institute provide कर रहा है। मैंने पिछली बार यहीं से इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम लिया था, तो जो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल था। आपको हेजिटेशन नहीं होगी। आप करीबन यहाँ पर दो से तीन से चार मॉक interview दोगे तो आपको वहाँ पर बेनिफिट मिलेगा इस चीज़ में। तो इसके लिए थर्टी को सेमिनार कंडक्ट किया जा रहा है, ओपन सेमिनार है, कोई भी आ सकता है यहाँ पर। और उस दिन मैं भी खुद अवेलेबल रहूँगा यहाँ पर। तो आप Navigate Institute यहाँ पर यहाँ पर आकर सर से गाइडेंस प्रोग्राम ले सकते हैं, interview guidance प्रोग्राम। और मैं रिकमेंड करूंगा कि आप यहाँ आकर एक बार कांटेक्ट कीजिए और देखिए कि, कि मॉक interview में क्या आपको बेनिफिट मिल सकता है यहाँ से। और मेरे हिसाब से 2 से 3 मॉक interview देना कंपलसरी है, तो उससे आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट रहेगा। वहाँ पे वहाँ पे हेजिटेशन नहीं होगी जब आप पहली बार interview दोगे, क्योंकि वहाँ पे यहाँ वहाँ पर जो अपने से बात करते हैं वो लगता है कि बिल्कुल दोस्त वगैरह बात कर रहे हैं, ऐसा लगता ही नहीं कि सर वगैरह बात कर रहे हैं। तो बे-, वो बेनिफिट रहता है। मैं खुद, मैंने खुद ने यहाँ से किया था, तो मैं आपको भी रिकमेंड करूँगा। Okay, thank you.